नमस्कार दोस्तों, Law Order and Civil Rights YouTube channel में आपका स्वागत है, अभिनंदन है दोस्तों। और आज का हम करंट अफेयर्स यहाँ पर वीडियो के माध्यम से प्रस्तुत कर रहे हैं। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, current affairs, general study, general knowledge सभी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट होता है। हम आपको जो है ऐसे ऐसे करंट अफेयर्स बताने जा रहे हैं जो हर परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, यानी कि 100% क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में आने की संभावना है। ध्यान दीजिएगा, इसी तरह से आप अपना स्टडी बनाए रखें। दोस्तों हमने कल एक प्रश्न पूछा था, प्रथम फाल्के अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? प्रथम फाल्के अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया, यानी कि प्रथम फाल्के अवार्ड किसे प्राप्त हुआ था? तो इसका सही आंसर है देविका रानी। यहाँ पर दो आंसर आपको, दो क्वेश्चन और दो आंसर आपको याद करना है। प्रथम महिला फाल्के अवार्ड से सम्मानित जो इसका विवरण है वो देविका रानी ही है और प्रथम फाल्के अवार्ड भी देविका रानी है। ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले उत्तर देने वाले जो स्टूडेंट थे वो है आराधना अग्रवाल और फातिमा आफी। दोनों को हम शुभकामनाएं देते हैं, बधाई देते हैं और Law Order and Civil Rights YouTube channel उनके भविष्य की कामना करते हैं। दोस्तों इस तरह के जो हम क्विज लेकर आते हैं आपके लिए, डेली क्विज, यानी कि प्रश्न एक पूछते हैं, उसका आंसर जो है आप लोग देते हैं। तो मुझे खुशी है कि बहुत सारे बच्चे इसके सही आंसर देते हैं और हम सभी को धन्यवाद ज्ञापित करते हैं, बधाई देते हैं सही उत्तर देने के लिए। आइए आज का पहला प्रश्न है, किंग्स कप किससे संबंधित है? हॉकी, फुटबॉल, टेनिस या बैडमिंटन? किंग्स कप किससे संबंधित है? आपको सही आंसर देना है। ध्यान दीजिएगा, अभी हाल ही में क्रोएशिया के पूर्व अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी, याद रखिएगा, हम जो है इगोर स्टिमैक को जो है भारतीय पुरुष टीम का कोच का कोच नियुक्त किया जा सकता है। उनके नाम की अनुशंसा, अनुशंसा अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ की तकनीकी समिति द्वारा की गई है। ध्यान दीजिएगा, तकनीकी समिति द्वारा। इस समिति के प्रमुख हैं श्याम थापा। इस श्याम थापा को भी लिख लीजिएगा। भारतीय फुटबॉल टीम के साथ उनका पहला असाइनमेंट थाईलैंड में किंग्स कप 2019 होगा। ध्यान दीजिएगा, किंग्स कप 2019 अभी थाईलैंड में होना है और ये फुटबॉल से संबंधित है। इस मैच में भारत कैरेबियन देश कुराकाओ के साथ अपना पहला मैच खेलेगा। ये कुराकाओ जो कैरेबियन देश का है ये, तो इसके साथ में पहला मैच खेलेगा।
इगोर स्तिमैक क्रोएशिया के स्वर्णिम पीढ़ी का हिस्सा थी। उस टीम ने उन्नीस सौ अंठानवे फीफा विश्व कप में तीसरा स्थान प्राप्त किया था। ध्यान दीजिएगा, इगोर स्तिमैक को जो है भारतीय फुटबॉल टीम के कोच नियुक्त किया गया है दोस्तों। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, सैमसंग कंपनी किस देश की है? सैमसंग कंपनी किस देश की है? दक्षिण कोरिया, उत्तर कोरिया, जापान या रूस? सैमसंग कंपनी का आप लोग जो है मोबाइल रखते हैं, सैमसंग कंपनी का आप जो है वीडियो यानी कि टीवी खरीदते हैं। सैमसंग कंपनी ने ढेर सारे अपना भारत में सामग्री बेचती है इलेक्ट्रॉनिक की दुनिया में। तो आपको जो है सही आंसर बताना है। हम आपको यहाँ पर बता रहे हैं, सैमसंग ने प्रस्तुत किया विश्व का सबसे अधिक रेजोल्यूशन वाला इमेज सेंसर। ध्यान दीजिएगा, करंट अफेयर्स ये है, सैमसंग ने प्रस्तुत किया विश्व का सबसे अधिक रेजोल्यूशन वाला इमेज इमेज सेंसर। ये सेंसर स्मार्टफोन में उपयोग किया जा सकेगा। इस सेंसर से मोबाइल डिवाइसेस में चित्र गुणवत्ता की बेहतर मांग को पूरा किया जा सकेगा। सैमसंग ने 0.8 माइक्रोमीटर पिक्सल इमेज सेंसर, ध्यान दीजिएगा, में विस्तार किया है और दो नए 0.8 माइक्रोमीटर पिक्सल इमेज सेंसर प्रस्तुत किया है। यह इमेज सेंसर है वैश्विक बाजार में उपलब्ध सबसे छोटा पिक्सल आकार। ध्यान दीजिएगा, ये आपका जो है हम बता दें सैमसंग कंपनी दक्षिण कोरिया का है। दक्षिण कोरिया की प्रसिद्ध कंपनी है सैमसंग, यानी कि ए आंसर सही है दोस्तों। आपको सैमसंग कंपनी के बारे में याद कर लीजिएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस देश ने फेक न्यूज को अपराध माना है? किस देश ने फेक न्यूज को अपराध माना है? दक्षिण कोरिया, उत्तर कोरिया, सिंगापुर या अमेरिका? ध्यान दीजिएगा, हाल ही में कानून पारित करके फेक न्यूज के प्रकाशन को अपराध घोषित कर दिया है। इस कानून के द्वारा सरकार फेक न्यूज से संबंधित सामग्री को ब्लॉक कर सकती है अथवा उसे हटा सकती है। इस कानून के द्वारा उन असत्य समाचारों पर प्रतिबंध लगाया है जो सिंगापुर के लिए नुकसानदायक है अथवा जो चुनाव को प्रभावित कर सकते हैं। इस कानून के तहत सर्विस प्रोवाइडर को तुरंत ही फेक न्यूज से संबंधित सामग्री को हटाना होगा। सरकार के पास इस प्रकार की सामग्री को ब्लॉक करने की शक्ति भी होगी। इसका सही आंसर सी सिंगापुर है दोस्तों। ध्यान दीजिएगा, इस कानून का उल्लंघन करने पर 10 वर्ष की जेल और भारी भरकम जुर्माना का प्रावधान भी रखा गया है। इस कानून के कई कारणों से आलोचना भी की जा रही है। इस कानून के द्वारा असत्य समाचार निश्चित करने की स्थिति शक्ति सरकार को दी गई है।
इसके द्वारा ऑनलाइन न्यूज पोर्टल्स की स्वतंत्रता पर भी काफ़ी काफ़ी रोक लग सकती है। ध्यान दीजिएगा, ये सिंगापुर एक ऐसा मात्र देश है जो फेक न्यूज को अपराध की श्रेणी में यानी कि 10 साल की सजा और भारी भरकम जुर्माना का प्रावधान रखा है दोस्तों। सी आंसर सही है, सिंगापुर। आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2040 तक वायुमंडल की तापमान में कितने प्रतिशत की वृद्धि हो सकती है? एक डिग्री सेल्सियस की वृद्धि हो सकती है, एक दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस की वृद्धि हो सकती है, दो डिग्री सेल्सियस की वृद्धि हो सकती है या दो दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस की हो सकती है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जो इसके समाचार है, जो जलवायु परिवर्तन जिस तरह से हो रहा है, तो रॉयल बंगाल टाइगर को जो है बहुत ही बहुत ही आ, आ, कह सकते हैं कि इसको सामना करना पड़ सकता है। ये समुद्र के बढ़ते हुए जल स्तर के कारण सुंदरबन नष्ट हो सकते हैं। सुंदरबन में बाघ की बड़ी संख्या में पाए जाते हैं। यह अध्ययन जलवायु पर ये अंतर सरकार पैनल के कार्य पर आधारित है। संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के अनुसार यदि ग्रीन हाउस और गैस उत्सर्जन वर्तमान दर से बढ़ता रहा तो 2040 तक वायुमंडल के तापमान में 1.5 डिग्री सेल्सियस की वृद्धि हो सकती है। इस जलवायु परिवर्तन से महासागरीय जल का स्तर भी बढ़ सकता है और सुंदरबन का अस्तित्व खतरे में आ जाएगा। 2010 में World Wide Fund for Nature ने अनुमान जारी करते हुए कहा था कि महासागरीय जल स्तर में 11 इंच की वृद्धि के कारण सुंदरबन के 96% बाघ कुछ ही दशकों में समाप्त हो जाएंगी। ध्यान दीजिएगा, इसका बी आंसर सही है, 1.5 डिग्री सेल्सियस जो है बी आंसर सही है दोस्तों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बांच डांग नदी की लंबाई किसके किसके बीच हुई थी? यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यह आपको जानते होंगे। बांच डांग नदी की लंबाई लड़ाई किसके किसके बीच हुई थी? वियतनाम एवं चीन, वियतनाम एवं कोरिया। आपको सही आंसर देना है दोस्तों। चीन एवं पाकिस्तान एवं चीन एवं तंजानिया किसके किसके बीच में हुई थी? आपको सही आंसर चुनना है दोस्तों। आप सही आंसर जानते हैं तो जरूर दीजिएगा इसके बारे में है सही आंसर यदि पता है। बांच डांग नदी की लड़ाई किसके किसके बीच हुई थी? ध्यान दीजिएगा, ये आंसर जो है आपको बताना है। आपको हम इसके बारे में अभी उपराष्ट्रपति जी उपराष्ट्रपति जी वियतनाम जा रहे हैं, वियतनाम जा रहे हैं दोस्तों उपराष्ट्रपति जी, और वियतनाम से संबंधित ये प्रश्न है, इसलिए एम वेंकैया नायडू वियतनाम की चार दिवसीय के लिए रवाना हो रहे हैं। और ये यहाँ पर जो है वियतनाम के प्रधानमंत्री जनवरी में तथा वियतनाम के राष्ट्रपति मार्च में भारत की यात्रा पर आए थे, उन्होंने इनविटेशन दिया हुआ है। उपराष्ट्रपति छठ सोलहवें संयुक्त राष्ट्र वैशाख दिवस में शरीक होंगे। वैशाख दिवस कहाँ मनाया जाता है ये भी पूछ सकता है। इसका सही आंसर याद रखना, वियतनाम एवं चीन के बीच में हुआ था। वियतनाम ने जीत लिया था, जिससे हटकर जो है वियतनाम बना चाइना से। विश्व में कितने जीव जंतु और पौधे की प्रजाति विलुप्त होने की कगार पर है? आपको सही आंसर देना है। 1 मिलियन, 1.5 मिलियन, 2 मिलियन या 2.5 मिलियन। इसका सही आंसर आपको बताना है दोस्तों कि विश्व में कितने जीव जंतु और पौधे की प्रजाति विलुप्त होने के कगार पर है। सही आंसर यदि जानते हो तो श्योर बताइएगा इसके बारे में। यहाँ पर विश्व में कितने जीव जंतु हैं, यहाँ पर IPBES ग्लोबल असेसमेंट नामक रिपोर्ट जारी किया गया है, जिसमें से ये बताया गया है, ये ये बताया गया है कि इस रिपोर्ट के मुताबिक विश्व में 1 मिलियन जीव जंतु और पौधे की प्रजातियां विलुप्त होने के कगार पर है। यह प्रजातियां कुछ ही दशकों में विलुप्त हो सकती है। इस सूची में 40% उभयचर प्रजातियां, 33% रीफ निर्मित करने वाले कोरल, एक तिहाई समुद्री स्तनधारी जीव शामिल है दोस्तों। इसका मुख्य कारण प्रदूषण, प्राकृतिक आवास का नाश और कार्बन उत्सर्जन है दोस्तों। हमको जो है पृथ्वी को बचाना बहुत जरूरी है। जैव विविधता तथा पारिस्थितिकी तंत्र सेवा पर अंतर सरकारी विज्ञान नीति प्लेटफॉर्म का गठन अप्रैल 2012 में किया गया था। ध्यान दीजिएगा, यह एक अंतर सरकारी संगठन है। इसकी स्थापना 21 अप्रैल 2012 को 94 सरकारों द्वारा की गई थी। ध्यान दीजिएगा, बी आंसर सही है, ए आंसर सही है, 1 मिलियन। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि सबसे मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध में किस देश ने रूस के विरुद्ध जर्मनी की सहायता की थी? जर्मनी की सहायता की थी कौन सा देश है? जब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था तब रूस के विरुद्ध जो है जर्मनी की सहायता की थी। इसका सही आंसर आपको बताना है दोस्तों। यदि आप जानते हो तो श्योर बताइएगा। यहाँ पर जो है हम आपको बता रहे हैं, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान के दौरान स्पेन ने आधिकारिक रूप से तटस्थ रहते हुए रूस के विरुद्ध जर्मनी की सहायता की थी दोस्तों। ध्यान दीजिएगा, ये स्पेन है, स्पेन इसका सही आंसर है। शायद आपको पता होगा, यदि पता नहीं है तो ये स्पेन ऐसा देश है जो जर्मनी की सहायता की थी रूस के विरुद्ध। रूस और रूस और स्पेन के बीच में संबंध जो है शुरू से ठीक नहीं रहा है। आपको जो है ये विश्व इतिहास के बारे में जानकारी होनी चाहिए।
ताकि आप आपसे कोई प्रश्न पूछे तो आपसे वो बन जाए। दोस्तों, हमारी प्रयास है कि आपको हर तरह के, चाहे वो करंट अफेयर्स हो, चाहे वो General Knowledge हो, आपको हम जानकारी प्रदान करें ताकि आप जो है विद्वान बन सकें और हर एग्जामिनेशन को जो है क्लियर कर सकें और एक प्रशासनिक अधिकारी के रूप में आपको नियुक्ति मिले, यही अपेक्षा करते हैं आपसे दोस्तों। और हम इसी तरह से रोज़ प्रतिदिन साढ़े बारह बजे ये ये करंट अफेयर्स और General Knowledge लेकर आते हैं। जनमत संग्रह के बाद संयुक्त राष्ट्र संघ में सदस्य के रूप में सदस्य के रूप में शामिल हुआ है। जनमत संग्रह के बाद संयुक्त राष्ट्र संघ में सदस्य के रूप में शामिल हुआ है, वो कौन सा देश है? टर्की, स्वीडन, स्विट्जरलैंड या स्पेन? सही आंसर आपको बताना है दोस्तों। वह कौन सा देश है, वह देश कौन सा है जिसने जनमत संग्रह के परिणाम के आधार पर संयुक्त राष्ट्र में एक सदस्य के रूप में शामिल होने का निर्णय लिया है? टर्की, स्वीडन, स्वीडन, स्विट्जरलैंड या स्पेन? ध्यान दीजिएगा, इसका सही आंसर जो है ये स्विट्जरलैंड वह देश है जिसने जनमत संग्रह के परिणाम के आधार पर संयुक्त राष्ट्र में एक सदस्य के रूप में शामिल होने का निर्णय लिया है। ध्यान दीजिएगा, स्विट्जरलैंड एक ऐसा देश है जो हमेशा तटस्थ रहता है, न तो पक्ष में रहता है न विपक्ष में रहता है, और उसके बावजूद भी जो है वो अपने मजे मजा लेता है। दूसरा चीज़ है कि स्विट्जरलैंड में कानून जो है जनमत संग्रह के, के बाद ही बनता है, ये आपको जानकारी होना चाहिए। वहाँ का कानून बनाने का आधार जनमत संग्रह ही है। ये दो तरीका है, जब संसद में कानून पारित हो जाए तो उसको जनमत संग्रह कराए, या जनमत संग्रह कराने के बाद संसद में पारित होता है तो वो कानून का रूप लेता है। जनमत संग्रह एकमात्र आधार है कानून बनाने का स्विट्जरलैंड की। ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी बचाओ किस सम्मेलन को कहा जाता है? पृथ्वी बचाओ किस सम्मेलन को कहा जाता है? ध्यान दीजिएगा, पृथ्वी शिखर सम्मेलन को, स्टॉकहोम सम्मेलन को, जिनेवा सम्मेलन को या उपरोक्त सभी को कहते हैं। क्या है यहाँ पर आपको जो है बताना है दोस्तों। ये आपको पता होगा यूएनसीईडी, यूएनसीईडी ने ये आयोजन किया था जो जिसका नाम है पृथ्वी शिखर सम्मेलन। पृथ्वी शिखर सम्मेलन को पृथ्वी बचाओ सम्मेलन भी कहा जाता है, जो दो हज़ार, दो हज़ार दस में भी हुआ, अभी 2018 में हुआ, 2019 में भी होना है। तो इसका सही आंसर हम आपको बता दिए हैं, पृथ्वी शिखर सम्मेलन को पृथ्वी बचाओ सम्मेलन के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों। ये यूएनसीईडी ने इसका आयोजन किया था। और ये जो पृथ्वी को बचाने के लिए हम प्रयास कर रहे हैं, ये एजेंडा 21 नाम सुने होंगे एजेंडा 21 के बारे में। 21 एजेंडा दिया गया है। इस 21 एजेंडा के आधार पर जो है पृथ्वी को बचाने की बात चल रही है, चाहे वो ओजोन परत की बात हो, चाहे मानव पर्यावरण की बात हो। यहाँ पर ओजोन परत को भी बचाना है और मानव पर्यावरण को भी बचाना है, इसलिए पृथ्वी शिखर सम्मेलन किया गया था। सेव अर्थ, जब तक पृथ्वी बचेगा तब तक हमारा कोई अस्तित्व रहेगा। ये आंसर सही है दोस्तों। आइए, दलबीर भंडारी क्या बने थे? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीश, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव या विश्व स्वास्थ्य संगठन के महासचिव या विश्व व्यापार संगठन के सचिव बने थे? आपको सही आंसर बताना है दोस्तों। क्या है इसका सही आंसर? यहाँ पर जो है हम आपको बता रहे हैं कि ये सही आंसर क्या हो सकता है। ध्यान दीजिएगा, दलबीर भंडारी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में निर्वाचित होने वाले पांचवें भारतीय न्यायाधीश है दोस्तों। और यहाँ पर जो है 27 अप्रैल 2012 को 27 अप्रैल 2012 को दलबीर भंडारी को अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का न्यायाधीश चुना गया था। ध्यान दीजिएगा, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जो है, जो पूरे विश्व के लिए है, एक न्याय न्यायालय है। हालांकि इसका जो है कोई इन्फोर्सेबल नहीं है, केवल जो है ये आपका जो है कस्टमरी लॉ के आधार पर, यानी कि प्रथागत विधि के आधार पर ये संचालित होता है। आज का प्रश्न है दोस्तों, आजकल संयुक्त राष्ट्र के किस अंग के विस्तार के लिए मांग की जा रही है? आजकल संयुक्त राष्ट्र के किस अंग के विस्तार के लिए मांग की जा रही है? कमेंट बॉक्स में लिखकर उत्तर देना है। सही उत्तर देने वाले को विजेता घोषित किया जाएगा और उनका नाम नेक्स्ट वीडियो में प्रकाशित किया जाएगा। उनको law order and civil rights YouTube channel की तरफ से हम बधाई देंगे, शुभकामनाएं देंगे, उनके उज्जवल भविष्य की कामना करेंगे। ये हमारी जो है क्विज जो है बहुत इम्पॉर्टेंट है आपके लिए। इसी तरह से प्रैक्टिस करते रहेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जो है हमारे ये चैनल के वीडियो को जो है शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स लिखिए और बताइए कि हमारा चैनल आपको उपयोगी सिद्ध हो रहा है या नहीं। यदि उपयोगी सिद्ध हो रहा है तो किस रूप में, क्या आप एग्जामिनेशन कॉम्पिटिटिव एग्जाम दिए हैं जिसमें से ये प्रश्न पूछा गया है? यदि प्रश्न पूछा गया है तो आपसे वो बना या नहीं बना। यदि आप कंपटीशन एग्जाम नहीं दिए हैं तो कंपटीशन एग्जाम दीजिएगा। हम यहाँ पर विदाई लेते हैं। धन्यवाद, नमस्कार, thank you, bye bye, see you tomorrow.